Very good afternoon to all. I am Ramika from S I M T Nagodar. बच्चे, हमने जो आज का टॉपिक करना है एनवायरमेंटल साइंस का, वो करना है इम्पोर्टेंस ऑफ environment. Environment जो होता है ये कोई सिंगल ऑब्जेक्ट का नहीं होता या कोई सिंगल चीज़ नहीं है जिसे आप environment कह सकते हैं। Environment बहुत सी चीज़ों का कॉम्बिनेशन होता है या बहुत सारी चीज़ों को मिला के बनाया जाता है। जैसे हमने पहले ही बात की थी, इसमें केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, साइंस, ठीक है, हर एक चीज़ जो है वो आती है। अब ये जो है बहुत ज़्यादा साइंस और सोशल साइंस का कॉम्बिनेशन है। अगर जो हमें अपने environment को समझना है तो हमें जो है हमारे को अप, अपनी नीड्स जो है वो समझनी पड़ेंगी, जैसे बायोलॉजी की, chemistry, geography, resource management, economics and population issues. अब बोलते जो स्कोप है एनवायरमेंटल स्टडीज़ का, ये बहुत ही वाइड है और ये कवर करता है कुछ एस्पेक्ट्स। इसमें हर एक मेजर डिसिप्लिन जो है वो आता है। अब बोलते हैं ये जो होता है हम जो है वर्ल्ड है जो कि नेचुरल रिसोर्स है हमारा, और ये जो है लिमिटेड है, यानी कि अगर हम नेचर की बात करते हैं ये जो है लिमिटेड है। इसमें जो है वाटर है, एयर है, सॉइल है, मिनरल है, ऑयल्स होते हैं। तो ये जो प्रोडक्ट होते हैं जो कि हम फॉरेस्ट से लेते हैं या ग्रास लैंड से लेते हैं, ओशन से लेते हैं, या फिर हम जो है एग्रीकल्चर से लेते हैं या फिर लाइव स्टॉक से लेते हैं, ये सारे के सारे क्या होते हैं, पार्ट होते हैं हमारे लाइफ सपोर्ट सिस्टम के। और इनके बिना लाइफ जो है वो क्या होती है, इम्पॉसिबल है हुआ कि इनके बिना हम लाइफ के बारे में जो है नहीं सोच सकते। फॉर एग्जांपल अगर जो आप आपकी एक चीज़, अगर जो हमारी ऑक्सीजन जो है वो कम हो जाए और कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाए तो ऑब्वियसली जो हमारे ह्यूमंस हैं उनका सर्वाइवल बहुत ही मुश्किल है, ठीक है। अब बोलते हैं हमारे को ये पता है कि हम जो है इंक्रीज़ कर रहे हैं अपने रिसोर्सेज को और हम जो है इनका यूजेस भी इंक्रीज़ कर रहे हैं, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन जो है वो दिन ब दिन क्या हो रही है, बढ़ रही है, और जो है इसके कारण क्वांटिटी जो है होती है वो भी हम क्या कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। तो अर्थ जो है वो जो है खुद को एक्सपैंड तो नहीं कर सकती, ठीक है, लेकिन उसमें जितने भी ज़रूरत की चीज़ें हैं वो हमें इस वे में यूज़ करनी है कि वो हमारे आज की तो वो नीड्स को फुलफ़िल कर ही पाए, लेकिन साथ ही साथ जो है फ्यूचर की नीड्स भी जो हैं वो अफेक्ट ना हो, फ्यूचर में भी वो रिसोर्सेज जो हैं वो हमारे पास अवेलेबल हों, ठीक है। अब बोलते हैं हमने जो है मिसयूज़ जो है वो बहुत ज़्यादा अपने रिसोर्सेज का जो है वो कर रहे हैं, ठीक है। हम वेस्ट कर रहे हैं या पॉल्यूट कर रहे हैं बहुत ज़्यादा नेचुरल या क्लीन वाटर रिसोर्सेज को, ठीक है। हम ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट में प्लास्टिक यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। कि हमें जो है इसका जो है मीन्स एक यूज़ के बाद इसे डिस्कार्ड कर देना चाहिए, ख़त्म कर देना चाहिए। लेकिन हम जो है खाना वो भी देखो, हम कितना फूड जो है वो क्या करते हैं, मिस यूटिलाइज करते हैं और इसे हम जो है गार्बेज जो है वो क्या कर देते हैं, डाल देते हैं। जबकि वही खाना सबसे पहले जब भी हम मैरिजेस या पार्टीज़ में जाते हैं, हमें ये सिखाया जाता है कि जितना खाना खाना है आप उतना ही प्लेट में डालें और बाकी को जब खाना है वो क्या है आप छोड़ सकते हैं, ताकि वो खाना किसी गरीब को या किसी ऑर्फनेज में हम डोनेट कर सकें, ठीक है। लेकिन उसके अलावा क्योंकि आप ज़्यादा अमाउंट में डालते हो एंड then उसके बाद क्या होता है, आपसे खाया नहीं जाता और वही गार्बेज में चला जाता है। तो ये जो है मिस यूटिलाइजेशन है, क्योंकि अगर हम फूड की बात करते हैं तो फूड जो है वो हमें पैसे से मिलता है, लेकिन पैसा फूड उगा नहीं सकता। हमारे जो ये जो रिसोर्सेज हैं, जो खाना किसान उगाते हैं, तो इसमें जो है कितनी मेहनत से वो कोई भी फसल जो है वो उगाते हैं, तो उन्हें वेस्ट करना जो है वो बहुत ही गलत बात है। नेक्स्ट जो है एयर पॉल्यूशन। एयर पॉल्यूशन जो है ये जो होती है हमारी रेस्पिरेटरी डिसीज़, यानी कि जो सांस लेनी संबंधित बीमारियाँ हैं वो पैदा करता है। वाटर पॉल्यूशन जो है वो जो है गैस्ट्रो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल जो है डिसऑर्डर करता है। और ये जो पॉल्यूटेंट्स हैं ये समटाइम कैंसर्स के रूप में भी आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर से हमने इम्प्रूव करना है इस सिचुएशंस को, ठीक है, तो हमें जो है पहले से ही ऐसे एक्शंस लेने हैं अपनी डेली लाइफ में जो कि हमें हेल्प या प्रिजर्व कर सकें अपने environment को या रिसोर्सेज को, ठीक है। हमें जो है गवर्नमेंट से ये नहीं एक्सपेक्ट करना चाहिए कि वो जो है नेसेसरी एक्शंस लें। इसमें गवर्नमेंट प्लस पीपल्स दोनों का ही जो है कॉपरेशन से हम environment रिसोर्सेज को क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, ठीक है। हमें जो है गवर्नमेंट को सिर्फ अकेले ही मैनेज नहीं करना है, हमने अपने environment को खुद करना है ताकि हम अपनी नीड्स को फुलफिल कर सकें। ये जो है किसी के ऊपर नहीं है, क्योंकि आप सांस अपने लिए लेते हो तो अपनी सांस को लेने के लिए आपको साफ environment चाहिए, तो वो जो environment है वो आपको खुद क्लीन रखना है, ठीक है। ये जो है ये आपकी ड्यूटी है कि आपने जो है एनवायरनमेंट्स को क्या करना है, अच्छे से रखना। तो ये जो थी ये हमारी इम्पोर्टेंस थी जो हमने आज की है, ठीक है। अगर जिसमें कोई भी प्रॉब्लम है आप पूछ सकते हैं। Till then thank you class.